अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ Rabri kheer की रेसिपी शेयर करने लगी हूँ जो कि बहुत मज़ेदार, टेस्टी और फटाफट बनने वाली है। तो चले स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने लिया है पौना कप जो है बाउल का चावल का, इसी बाउल का मैंने पौना कप लेके चावलों को धोकर अच्छे से आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। अब इन चावलों को मैंने एक ग्राइंडर में डाल के सिर्फ दो चक्कर लगाए हैं और ये चावल इस तरह की फॉर्म में मैश ग्राइंड हो गए हैं। अब हम एक देचकी ले लेते हैं और देचकी में मैं फुल फैट मिल्क ऐड करूँगी। उसकी मलाई मैंने नहीं उतारी थी, दूध के अंदर ही रहने दी थी। अब दो इलायचियाँ डाल देते हैं और साथ ही ग्राइंड किए हुए राइस जो हैं वो मैं डाल दूँगी पानी के साथ ही, ताकि दूध के अंदर जब बॉयल हो, कुक हो, तो पानी खुद ही खुश्क हो जाएगा। अब इसको मिक्स कर लेते हैं और साथ साथ चम्मच हिलाते जाएंगे और मीडियम फ्लेम पर हम पहले इसको पकाएंगे। मीडियम फ्लेम पर जब पकेगा तो चावल बॉयल फॉर्म में आ जाएंगे और वो दूध के अंदर अच्छे से थिक होने लगेंगे। ये देखें यहाँ चावल अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे कुटे हुए बादाम, आप अपनी मर्ज़ी के नट्स डाल सकते हैं। और दो चम्मच भरकर मैंने चीनी के लिए थे और यहाँ मैंने वन फोर्थ कप जो है शक्कर ली है और ये वन टेबल स्पून भरकर मैं ब्रेड क्रम्स डाल दूँगी। इससे क्या होगा कि दूध के अंदर एक थिकनेस आ जाएगी और ब्रेड क्रम्स जो हैं वो पानी को सारे अब्जॉर्ब कर लेंगे। और अब इसको पकने देंगे, साथ साथ चम्मच हिलाते जाना है और इधर चूल्हा आपने लो कर लेना है। बहुत अच्छे से इसको करना है। जब पकने की फॉर्म में आ जाए तो हम इसमें एक टेबल स्पून भरकर घर की मलाई जो होती है दूध की वो डाल देंगे और इसको 10 से पाँच मिनट तक इसको पकाएंगे और ताकि अच्छी सी उसमें थिकनेस आ जाए। अब ये देखें यहाँ दूध और खीर जो है बहुत अच्छी फॉर्म में आ गई है, रबड़ी फॉर्म में आ गई है। तो अब इसको हम उतार के चूल्हे से सर्व कर देंगे। यहाँ मैंने मटके में डाल दिए, आप अपनी मर्ज़ी के कंटेनर में डाल सकते हैं। और यहाँ जब हल्के से स्टीम आउट हो जाए तो उसके ऊपर आप गार्निश करें बादाम और नट्स के साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। आप अपनी मर्ज़ी से गार्निश कर सकते हैं। देखिए व्यूवर्स कितनी जल्दी एक Rabri kheer तैयार हो गई है। आप इसको जिस मर्ज़ी मौके के लिए बना सकते हैं और फटाफट इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक का बटन प्रेस कर दें और अपने फीडबैक से मुझे आगाह कीजिए, कमेंट कीजिए और मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।